नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज हम बात करेंगे राहु और केतु के गोचरीय परिवर्तन के बारे में। आने वाले 12 अप्रैल 2022 को राहु और केतु का गोचर में परिवर्तन होने जा रहा है। ये परिवर्तन मेष राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा, राहु और केतु का संपूर्ण गोचरीय प्रभाव इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे। वैसे तो राहु और केतु का कोई भौतिक अस्तित्व नहीं है, परंतु जनमानस पर इनका बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है। यदि जन्म पत्रिका में जन्मांक चक्र में राहु खराब हो, अशुभ स्थिति में हो और राहु का गोचर भी अशुभ स्थान से हो रहा हो, ऐसे में आपके जन्मांक चक्र में राहु की दशा भी मिल जाए या चल रही हो, तो ऐसे में राजा से रंक बना देते हैं राहु। राहु के लिए ही कहा गया है, बुद्ध्या विहीन मति विभ्रम सर्वशून्यम विश्वम भयात विषमापद मृत्यु तुल्यम व्याधि वियोग धन हानि विषानि चैव राहुर दशा सृजति जीवित संशयम च। अर्थात कि राहु की जब दशा होती है और राहु यदि अशुभ होते हैं तो जातक को बुद्धि से विहीन कर देते हैं, यानी सोचने समझने की शक्ति कमजोर हो जाती है या कहें कि खत्म हो जाती है, सब कुछ शून्य नजर आने लगता है। बुद्ध्या विहीन मति विभ्रम सर्वशून्यम विश्वम भयात विषमापद मृत्यु तुल्यम। विश्व से भय लगने लगता है, हर जगह हर वस्तु विष और मृत्यु के समान नजर आती है, हर जगह धोखा और परेशानी नजर आती है। व्याधि वियोग धन हानि विषानि चैव, व्याधियां अनेकों प्रकार की परेशानियां घेर लेती हैं, अपनों से अलगाव हो जाता है, विछोह हो जाता है, दूरी हो जाती है, धन हानि होती है, कई जगह पैसे फंस जाते हैं, कई जगह हम कर्ज में डूब जाते हैं, कई प्रकार की परेशानियां हो जाती हैं। और साथ ही राहु की दशा जब इस प्रकार की परेशानी देने लगती है तो व्यक्ति को अपने जीवन में संशय होने लगता है, शंका होने लगता है कि ये हम हैं या नहीं हैं, हम क्या थे और क्या हो गए हैं, क्या ये वाकई में हम हैं। तो कुछ इस प्रकार की परेशानियां राहु की दशाओं में होती हैं यदि राहु अशुभ फल दे रहे हों तो। साथ ही राहु के लिए ही कहा गया है, राहु मारे तो कौन तारे। राहु और केतु की अपनी कोई राशि नहीं होती है, परंतु ये जिस राशि में बैठते हैं उसी के जैसा प्रभाव देते हैं। शास्त्रकारों का कहना है शनिवत राहु कुजवत केतु, यानी शनि की तरह राहु फल देते हैं और मंगल की तरह केतु का फल होता है। तो आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कैसा रहेगा मेष राशि के जातकों के लिए राहु और केतु का संपूर्ण गोचरी प्रभाव। आपके राशि में ही राहु का गोचर रहेगा। राहु एक अति तीव्र बुद्धि वाला ग्रह है, अति तीव्रगामी ग्रह है। सोचने समझने की क्षमता ऐसे में बहुत ही अच्छी हो जाती है। व्यक्ति बहुत सारी चीजें विद इन सेकेंड सोच जाता है, बहुत शार्प माइंड होता है ऐसे समय में। लेकिन क्योंकि वो राहु है, कई बार गलत भी सोच, गलत भी ख्याल ऐसे में मन में आते हैं। आप बहुत सारी प्लानिंग कर गए, बहुत कुछ सोच गए, लेकिन उसमें से कुछ गलत डिसीजन भी हो सकते हैं। तो जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन यदि आप लेते हैं तो परेशानी में फंस सकते हैं। राहु का काम है बहुत ही प्लानबद्ध तरीके से रहस्यमयी कार्य करवाते हैं राहु। आपने बहुत अच्छी खासी प्लानिंग कर ली, बहुत कुछ सोच लिया और उसको जब आप करने जाते हैं तो कहीं ना कहीं आपके कार्य में बाधाएं उत्पन्न हो जाए। तो कार्य जो करिए उसे सोच समझ करके, बुद्धि विवेक चतुरता रखिए, परंतु उसे विवेक के साथ करिए। राहु का प्रभाव आपके तृतीय स्थान में होने से आपका कॉन्फिडेंट बहुत अच्छा रहेगा, आपका कॉन्फिडेंट पावर अच्छा होगा, कोई भी काम करने में आप खुद को बहुत ही आगे रखेंगे। पंचम स्थान में राहु का प्रभाव होगा, संतान का सुख मिलेगा, संतान से कोई अच्छी न्यूज मिल सकती है। वहीं पर लव पार्टनर्स के बीच में रिलेशनशिप अच्छे हो सकते हैं, परंतु किसी अन्य विवाद के कारण आपके रिश्तों में कुछ ना कुछ परेशानी भी उत्पन्न हो सकती है। वहीं पर राहु का प्रभाव सप्तम स्थान में होगा। बिजनेस पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ रिश्ते तो काफी हद तक ठीक होंगे, लेकिन केतु भी आपके राशि से सप्तम स्थान में, यानी ठीक राहु के सामने केतु का गोचर सप्तम स्थान में होगा, तो दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानियां, लड़ाई झगड़े, विवाद उत्पन्न हो सकते हैं और साथ ही आपके लाइफ पार्टनर के स्वास्थ्य में कुछ दिक्कतें उत्पन्न हो सकती हैं। गलत डिसीजन, क्योंकि केतु का प्रभाव आपके राशि पर रहेगा, तो ऐसे में गलत डिसीजन होने से आप फालतू की परेशानियों में फंस सकते हैं, भ्रमता जैसी स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। भाग्य का सहयोग मिलेगा, लेकिन यदि आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो बहुत ही सोच समझ करके कोई भी कार्य करें, फालतू के विवादों में ना पड़े, अन्यथा परेशानियों में फंस सकते हैं। राहु और केतु के लिए मुख्यतः यदि आपके जन्मांक चक्र में आपको दशाएं शुभ नहीं मिली हुई हैं तो ऐसे में आपको विशेष उपाय करने की जरूरत है। तो राहु के उपाय में आपको चंदन का इत्र भगवान को चढ़ाना है, भगवान को लगाना है और स्वयं पर भी लगाना है। रोज भगवान को इत्र लगाएं, स्वयं पर भी लगाएं और साथ ही पक्षियों को अनाज डालें। केतु के उपाय में आपको भैरव व काली मंदिर में जाकर के पताका चढ़ाना है, कुष्ठ आश्रम में जाकर के कुछ दान करना है, जैसे कंबल, ऊनी वस्त्र, अनाज आदि इत्यादि। ऐसा आप दान करते हैं तो आप अन्य प्रकार की बड़ी परेशानियों से बच जाएंगे। विशेषता इसके अलावा भी यदि अधिक परेशानी है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि आपके जन्मांक चक्र में किस प्रकार की दशाएं मिली हैं, ग्रह आपकी पत्रिका में किस प्रकार से आपको शुभाशुभ फल दे रहे हैं, इसकी जानकारी आपके जन्मांक चक्र के द्वारा ही लगेगी। तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।